अज्यूम करते हैं एक ऐसी गाड़ी जिसकी मैक्सिमम स्पीड है 60 किलोमीटर पर आर बट हम उसकी मैक्सिमम स्पीड से खुश नहीं है We want more speed इसलिए हम लगा जेंगे उसके इंजिन के अंदर नॉस Have a look तो नॉस लागा दिने से गाड़ी की मैक्सिमम स्पीड जो होती है वो अच्छी खासी बढ़ जाती है एंड इसी को हम बोलते हैं overclocking पर यह तो cars के अंदर था तो computers के अंदर क्या होगा असल में computers और बाकी दूसरे नए electronics एक speed पर ही चल रहे होते हैं इस speed को बोला जाता है frequency frequency is like कि तुमारे smartphone में कितना Gigahertz से तुमारा laptop कितना Gigahertz पर आया है तुमारा computer कितना Gigahertz पर जल रहा है तो यह Gigahertz है ना और यह Gigahertz यह Megahertz इसी को बोलते हैं frequency और इनी frequencies को जब बढ़ाया जाता है तो उसे बोलते हैं overclocking यानि कि 3.7 Gigahertz की frequency वाला एक computer को हमने बढ़ा के कर दिया है 4 Gigahertz पर उसे बोलेंगे हम overclocking computer के अंदर 3 major parts ऐसे होते हैं जनको हम कर सकते हैं overclock number 1 पर आता है processor यानि कि CPU number 2 पर आता है graphic card यानि कि GPU number 3 पर आता है RAM यानि कि RAM and you know what processor को overclock करने से होता है computer के अंदर power बढ़ा जाती है यानि कि अगर तुम editing कर रहे हो या rendering कर रहे हो तो ये काम processor को overclock करने से जल्ली होने लगेंगे जबकि अगर तुम game खेलते हो तो हम करेंगे graphic card को overclock graphic card को overclock करने के बाद game के अंदर fps बढ़ा जाते हैं एक्स्टा FPS बने लगते हैं अमको. और राम को ओवर्ट्लोक करने से सिस्टम हो जाता है ज्यादा responsive यानि कि एक टास्ट से दूहे टास्क पे सुच करने में तो रन दोता है. और अब चालो करते हैं main section यानि कि question answer section. Question number one है कि क्या overclocking करने से computer के parts कराब हो जाते हैं तो answer है no. अगर proper cooling मिलेगी तो कोई सा भी parts कराब नहीं होने वाला. That is true. Question number two है कि overclocking होती कैसे है? Well processor and RAM की overclocking होती है BIOS से तो कि graphic card की overclocking होती है operating system से यानि कि आपके software से. But most important thing is good cooling leads to good overclocking. तो अगर आपको processor overclock करना हो and RAM overclock करनी हो तो आपको चीपड़ेगा Intel की site से ZCNisk की motherboard यानि कि Z170 Z270, Z370 and AMD की site से B350 या X370. इसके अलावा भी motherboard आते हैं लेकिन वो जो motherboard आते हैं इसके अलावा वो overclock करने को तयार बिलकुल नहीं है. सिरिफ यही motherboard जैसे हैं की overclock कर सकते हैं. और graphic card का तो confirm है कि उसको कोई लेना देना नहीं है BIOS से. उसको बस software चाहिए operating system के अंदर. यानि कि software like afterburner, software like precision X तो software अगर उसको मिल जाता है graphic card को तो graphic card overclock होने को तयार होता है बस. Last question के अंदर दो parts है. पहला part है कि कि क्या तुम्हें overclock करना चाहिए part number two is कि क्या overclock करना safe है या नहीं. तो part number one का answer देने के लिए हमें community के दो से करने पड़ेंगे. यानि कि एक तो है Intel user, दूसर है AMD user. अगर तुम्हें एक Intel user हो और तुम्हारे पास Intel Core i7, Intel Core i5 है तुम्हारे पास Z170, Z270 people who are using AMD. यानि कि तुम AMD अगर यूजर हो और तुम्हें 2017 या 2018 के अंदर एक नयापशी बिल्ड करा है जो कि related to Ryzen है यानि कि BT50 motherboard and XT70 motherboard अगर तुम्हारे पास है और तुम्हें अगर अभी तुम्हें उसको ओर नहीं किया है then definitely you should try overclocking it because AMD के motherboard के अंदर उन्होंने simple overclocking feature दिया हुआ है यानि कि single click करते ही system automatically overclock हो जाता है खुद से ही तो वह feature बहुत ही सही है it should definitely be tried for once at least part number 2 यानि कि क्या overclocking करना safe है या नहीं उसके लिए चलते हैं green screen पे overclocking से तीन चीज़े बढ़ जाती है power consumption, speed and heat power consumption के बारे में हम दूसरे वीडियो के अंदर बात करेंगे proper CPU overclocking and proper GPU overclocking तो दो अलग अलग वीडियो होंगे वहीं पर हम बात करेंगे कि CPU के अंदर कितना voltage जालना चाहिए अब बात करते हैं about speed तो speed का ऐसा है कि it's like a throttle गाड़े का throttle है इंच लगी होगी डंडी तो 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 पूरा throttle नहीं खोल पा रहे हो इसलिए यह तोगा पूरा throttle खोलना है तो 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 निचे के डंडी हटानी पड़ेगी उससे पूरा throttle खोल जाएगा and speed extra gain करया सकती with the help of overclocking लेकिन पता है क्या जैसे जैसे गाड़ी की बढ़ती है speed वैसे वैसे बढ़ती जाती है heat भी and इसी heat को अटाना जरूरी होता है and इसी heat को अटाने के लिए दो चीज़े आती है या तो आप यूज कर लो एक air cooler air cooler वो होते हैं जो कि आप यूज कर सकते हैं but Intel and I just want to ask this one question to you guys कि next video के अंदर what do you want me to make क्या तुम चाहते हो about a video on processor overclocking or you want a video on graphic card overclocking let me know in the comment section below in the end it's all about if you know what you are doing अगर तुमको पता है कि तुम कौंसे dial से गुमा रहे हो कौंसे क्या बढ़ा रहे हो then it is amazing to do overclocking and जब सच में performance system की बढ़ जाती है it feels so great it feels so amazing जब पहली बार मैंने overclock के तुम को I felt so amazing अभी के लिए ये वाला वीडियो इतना ही है guys thank you for watching this video and I know this video was not that ultra not that insane but then जैसा था जैसा था and let me know in the comment section below about the next video and अगर नदूर तक देख लिए तो please like कर के जाओ subscribe कर के जाओ if possible ring the notification bell also and I'm gonna meet you in the next video till then squad fam and peace out